तो आज हमें पाकिस्तान प्रिमियर प्लेट में खेलने का मौका मिला है तो अब ही एक और मेसेज आया है कि वेस्ट इंडीस के टूर में भी मुझे खेलने का मौका मिल रहा है एकसप्ट कर लेंगे मज़ा आगया अब तो सिर्फ खेलने का भी नहीं केप्टन सी भी लेने का ओफर आया है तो हम हाँ एक्सप कर लेंगो क्या बात है आरे वाँ आज के दिन तब बहुत बहुत मज़ा दे रहा है पहले ओडिये सिरिस फेर T20 सिरिस का भी आगया आज खेलने में बहुत मसा आएगा को लूंबो में मैच है पता नहीं सिच कैसा रहेगा शहाद और डस्टी ये गेम हार्ड सेटिंग में के खेल रहे हैं हम भी काफी दिन बात इंटरनेशनल मैच खेल रहा हूं मैं देखना है करशे चलेगा एक लुआ अत्तावी का वी आटानेशनल मैं वह Englished काटाव इंडेशनल को लूंबो पर्क और्वा इंडीय विच्वार्व स्वर्द का भी sł newer श्रवाश्टी श्रवाश्टी एंडिया वेस में आरहा है इस ताइम फर दे तॉस साथ अफरिका काल्ट टेइल्स एंड अरे यार बॉलिंग मिल जाए अहाँ अच्छा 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 चला 52 रूंस फर वन विकेट इन नाइन अवर्स पावर प्ले वेस्ट कर दीन लोगों नहीं हम पहला बॉल मिस्स खोड़ा ऑफसे बाउंडरी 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 वुहू मेरा पहला बाउंडरी इस सिरीज में देखते हैं इस इंदिया वर्सेश सौथ आफरिका सिरीज में कितना रंस में बहाँंगा हाँ यही है मेरा कारेक्टर जर्सी का नाम है टाइगर नंबर है टेन वू यह तो यह तो बहुत ही वाडिया बाउंचर है हूँ ओ हो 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 मेरा कांट्रोलर वाइब्रेट हो रहा है 3 3 3 3 3 3 3 वू हो मुझे 3 रंज लेने का मन कर रहा था इसलिए क्यों कि अगला ओबर भी मुझे ही खेलने को मिलेगा शायद अच्छा स्पिंडर आ गया मशाबा है इसका नाम चैलो देखते हैं क्या होगा मुझे ना स्पिंड में खेलना अतना अच्छी सा नहीं आता है थोड़ा स्लोली क्यों लिएँगा हां तीन रन अभी काफी है क्योंकि ये तो ओडिया मैच है ना तो धीर इसे खेलेंगे ना चिल्ड रिलाइग्स्ट होके खेलूंगा देखते हैं आज शातक होगी क्या नहीं ए ओहोहहहहहहहहहहा तो इसे वेबड़्ड हुआ जैसे बांडरी बांडरी चला गया ये रीपे देखेंगा एक जार ओहोहहहहहहहह थोग प्सक्राइग्स्ट केमरा विव तो बिलकुल गोप्रो जैसे दिख रहा था अगर लास्ट बाल अफद ओवर होगा तो तब सिंगि सब्सक्राइब लेके तीक है अरे यार सीधा फिल्डर को मार दी मैंने अच्छा यह लास्ट बॉल है अगर हो सके तो सिंगिल लेके हाँ हाँ 14 तोवर में नहीं आ गया स्ट्राइक पे यहीं चाहता हूं मैं भी हाँ यह थोड़ा फास्ट बॉलर है 133 आसानी से दो रन मिल गए और डाइब पहला टार्गेट तो 30 रन्स हैं अगर यह मिल जाएगा तो अच्छा रहेगा यह तो आसान लग रहा है भाई भागो अगे से थर्टी तो बन गया अब निक्स गोल है 50 है कितने गिन में 30 बॉल्स में 30 बॉल्स में 50 है अभी हो गया है तो बॉंडरिस लाना अतना आसान नहीं होगा फिर भी मैं ट्रॉय करूंगा इतने बॉल्स बचेंगा तेरा तेरा बॉल्स में 50 रंस बादना है लगता है यह दो आसान से मिल जाएंगे आरे यार आइडियल टाइम आ गया फिर भी इन बॉंडर नहीं गए ठीक है कोई बास नहीं अभी तो ओवर शुरू हुआ है चला अभी 11 बॉल 14 अभी चल्दी आना अब तो क्यां रखता है इसमें तीन आच नहीं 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 दो काफी है अब अब लग रहा है कि शील्ट चेंज हो गई है अब तर शॉट बॉल डालेगा भी अरे थोड़ा टाइमिंग मिल जाता तो यह भी बाउंडरी चला जाता था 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 यह बड़ा बाउंडर आ गया भागना शुरू कर दी पाट्रिक ने आ यह यह अर यह अनननननना सोच रहा था कि दो ले सकता हूं पर रिस्क नहीं लेना का है क्योंकि अभी हमें सिर्फ नौरन बनाना है फिफ्टी करने में आर्ट गेंड है अभी बच्चे क्योंकि इंडिया पहला बैटिंग कर रहा है तो मैं सोच रहा हूं करीब 400 रन हो जाएंगे तो आसानी से जीत हो जाएंगे 5 गेंड बाकी है और 8 रन बनानी है पुला आफसेट पर जाके लेक्सेट पर खेलने का प्रयास परेंगे और मिल गए दो रान आसानी से भागो भागो आप क्या त्रो है सीधा सीधा विकेट पर आ गया अरे यार एक और विकेट गर गया उझे तर डर लग रहा है अब कहीं इसा ब्लग मेरे शटक से पहले ही आउट हो जाए मैं सोच रहा हूँ कि अब शतक तक किसी और को स्ट्राइक नहीं दूगा तो कैसा रहेगा कोई आउट नहीं होगा तक है ना अब कि अब यह दो रण ने काशी रिस्की है पर लूँगा अरे यह और वेरी क्लोज वेरी क्लोज दाट वस अब एलेक्स चंप एकड़े होंगे खेल लूँगा देख लेंगे यह क्या डाले गया अच्छा अच्छा यह तो आसानी से तू रण दो रन आगे भागो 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 बाई-साब बागो जल्दी यह और तो हो गया और हमें मिल गए यह चालेंज पूरा नहीं हुआ तो थर्टी वन रंस में फिफ्टी वन रंस बनाई हैं हमने देखते हैं श्टक कपा होगा कर थर्टी टू बॉल्स के लिए हैं मैंने और फिफ्टी त्री रंस बनाई है तो टार्गेट है सेंटी फाइव रंस बाई फॉर्टी फाइव बॉल्स इस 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 बनाई ज्यादा मुश्किल तो नहीं है पर उतना आसान भी नहीं है तीन रं मिल गया हमें नाइंटीन रंस बनानी है लेट हो गया लाकी ली एज और बाउंडरी चला गया है ऐसा चला गया यह रिप्लेंग अज़ी फोर बॉल्स इक्स्टी रंस यह अच्छे सा लगा और यह मिल गया बाउंडरी यह बिल्किल बक्वास बॉल है शॉर्ट बॉल था उप्साइड पे था तो मैंने प्ट कर देंग 10 बॉल दस रंड वाह तो हमारी टाइम चल रही है एक और बॉंडरी ऐसे जाएगा तो इसी ओवर में 75 रंस हो जाएंगे थोड़ा प्लेस्मेंट थीक नहीं था नहीं तो यह बॉल भी शायद बॉंडरी चला जाता चला दो और बॉल पचे हैं हां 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 ओवर्ट ओवर्ट रो के लिए ट्राइक कर रहा हूं पर हो नहीं रहा ठीक है आभी हमें सेवन बॉल्स हैं और सेवन रंस बनानी है तिक टिक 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 शेलो इस ट्राइक तो मैं रख ली तरिक थो बाइसे देख रहे हैं पूरी मेहना तो मेरी और यह ऐसे देख रहा है जैसे यह सब कर रहा है और लेफ्ट आम फिंगर स्पिन के देन मारी शेलों 6 balls 6 runs नइ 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 थोड़ा तो ड्रामा करना है है कि नहीं है 5 balls 6 runs आसान दिख रहा है पर वाह ऐसे balls आएंगे तो बहुत आसानी से हो जाएगा आरे यार टाइमिंग नहीं मिला अच्छा पूरा ओ अरे यार एक और विकेट के रिया मैं तो अब तो स्ट्राइक तखना ही पड़ेगा मुझे तीम बॉल बचे हैं आंचन बनानी है आसानी से त्री आ यस चार रन बन गये देखते हैं मारा स्ट्रेट ड्राइव कारी बूम बिल्कुल सीधा बिल्कुल सीधा बिल्कुल सीधा वाह मज़ा आ गया मज़ा दो बॉल बचे हैं एक रन बची है 75 रन्स के लिए यस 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 45 बॉल्स के लिए तो 60 बॉल्स होते ही शतक बनाना है मुझा आरे यार दो रन लेना था गलत करते माने और यह लोग भी विकट लेकर लेते जा रहे हैं तो तीन रन तो अभी तीन विकट अभी गिर गए अखरी बॉल्स किसलो इस अंगलमे रिप्ल दिखाने का क्या मत आफ है यार मुझे कुछ समझ महीं आएंगे अन जीता इंज दिकिन नहीं लेता है बॉंट रिगाया या नहीं वो दिखा नहीं थे था यह क्या है यह गटिया गटिया एंगिल है अरे यार एक और विकट गिर गया कि लगता है मेरा पुद का टीम शतक करने में रोक रहा है हमें चार विकट गिर गया भी और मुझे तो सिर्फ ग्यारह बचे हैं 18 रॉन बनाने में अरे सिंगल नहीं लेना था यार मझे कहीं एवी आउठा हो जाएगा तो मतलब बूरा का बूरा टैलेंड भी आजाएगा आप तो जानते ही हो हमारा बैडिंग कैसा है अधिये अच्छी से लगा असानी से दो रन और हो सकते तो तीन लूगा मैं तीन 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 झार डइव क्योंकि मुझे अब है विक्ट लेना है उनको तो नहीं दे सकता मैं क्योंकि जब भी स्ट्राइक से रहा हूं एक और एक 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 विकेट गिरता जा रहा है है आठ बॉल अभी बच्छे हैं अमारे शथक बनाने में है तो पास्च बच गया बच्छ गया इसवें बॉल बच्छ एव और वल करनी है तो अब ऐसे दो बॉल रन लूँगा तो भी मेरे शथक हो जाएगा पांच बॉल पचे हैं और नौरन बनानी है तो आफसेट पर जाओ लेक्सेट पर केल दो हो गया बाउंडरी शायद वुहू असानी से बाउंडरिंग गया हम चलो इस का इस घारी पर देखेंगे हम बूम हो गया बाउंडरी चलो उधर तो एक फीलर को रख दी नौगने तो हम लेक्स टंप पर आ जाएंगे और सिंगल्स लेंगे और क्या तीन बॉल में चार रन बनानी है और जैसे हम देख सकते हैं और यार एक कैसे मिश हो गया या इदर इदर ना यह लेक्साइट पर काफी स्पेस है तन बनाने के लिए हाँ ता असानी से तू रन मिल जाएंगे शायर बागो बागो अब ता असानी से दो रन बन गए हूँ लगता है हमारा टारियट हम रीच करने वाले हैं अभी एक बाल बच्ची है और दो रन भरानी ह यह बगवान एदे बार एदे बार दो रन दे रन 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 डाई यह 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 बागो अबी लोगों को वंट्वल रन्स मारना है 72 बाल्स में तो आउटसेड आउफ स्टम्प एक बाउंसी लेग स्पिन और यह मिल गया कैच यही यही बात मुझे अच्छा नहीं लगता है कि क्रिके 22 में अगर आप ने भी कभी बॉलिंग की है तो आप भी जानते हो अभी हमें एड्ज मिलता है तो विकेट नहीं रहते हैं रहते हैं तो आप अच्छा ऊपटन से भी मिल गया है तो वही प्रीकॉर्फिक वही नहीं सिर्फ टेस्ट भी नहीं मुझे इंडिया की की आपर मिल देया है और मैं अग्सप्त कर दी है अगर आप देखना चाहते हो कि मैं अगर विलाटखोली का रिकॉर्ड मेंडिन कर पा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और मेरे वीडियोस देखते रहो